हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? तो iPhone SE 3 या तो आप लोग इसको iPhone SE Plus भी बोल सकते हो, उसके रिलेटेड काफ़ी एक नई लीक ड्रॉप हुई है एंड काफ़ी अनएक्सपेक्टेड लीक ड्रॉप हुई है। अभी यहाँ पे मैं इसको अनएक्सपेक्टेड लीक क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि जो भी रेपुटेबल लीकर्स है, जैसे कि मिंची को, मिंची को तो आप लोगों को पता ही होगा, मिंची को क्या, मिंची को के पास बहुत ज़्यादा एक अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड है। उनके जो लीक्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा हद तक एक्यूरेट होते हैं। मिंची को के हिसाब से SE Plus या तो SE 3 जो है वो हम लोगों को 2021 के फर्स्ट हाफ के अंदर देखने नहीं मिलने वाला। और भी काफ़ी सारे लीकर्स हैं, जैसे कि रॉस यंग, रॉस यंग जो है जो बहुत बड़े एक डिस्प्ले के एनालिस्ट है, उनके हिसाब से हम लोगों को SE थर्ड जनरेशन या तो SE Plus जो कुछ भी एप्पल इसको नाम देता है वो हम लोगों को 2022 के फर्स्ट हाफ के अंदर देखने मिलेगा। एंड रॉस यंग वही लीकर है, वही एनालिस्ट है जिन्होंने बताया था कि हम लोगों को 120 हर्ट्ज जो है वो iPhone 12 के अंदर देखने नहीं मिलने वाला। और भी काफ़ी सारे लीकर्स हैं जिनके हिसाब से SE 3 या तो SE Plus जो है वो डिले हो चुका है, वो पोस्टपोन हो चुका है। लेकिन काफ़ी एक नई अनएक्सपेक्टेड लीक ड्रॉप हुई है जापानीज ब्लॉग मैकोटकारा की तरफ से। उन्होंने मेंशन किया है कि हम लोगों को iPhone SE का जो थर्ड जनरेशन है वो 2021 के फर्स्ट हाफ के अंदर देखने मिल जाएगा। मतलब अप्रैल के अंदर हम लोगों को iPhone SE 3 एप्पल की तरफ से लॉन्च होता हुआ देखने मिलेगा। अभी यहाँ पे इन्होंने और कुछ भी मेंशन नहीं किया। मतलब ये जो मैकोटकारा जो ब्लॉग है, जो जापानीज ब्लॉग है, इनके इनके पास भी काफ़ी एक अच्छा खासा ट्रैक रिकॉर्ड है। इनके पास कुछ 68.6 के आसपास का ट्रैक रिकॉर्ड है। तो ये जो लीकर है इनको भी कंप्लीटली हम लोग इग्नोर तो नहीं कर सकते, लेकिन इनका जो रिपोर्ट है वो काफ़ी ज़्यादा सस्पिशन क्रिएट करता है। क्या सस्पिशन क्रिएट करता है, इन्होंने और कुछ भी मेंशन नहीं किया, बस इन्होंने release date बताया है कि भाई मंथ ऑफ अप्रैल के अंदर आप लोगों को एयरपॉड्स का जो सेकंड जनरेशन है एयरपॉड्स प्रो का वो देखने मिलेगा एप्पल की तरफ से, एंड iPhone SE 3 देखने मिलेगा। क्या फीचर्स आने वाले हैं, क्या डिज़ाइन आने वाला है, iPhone SE Plus जो है उसका क्या प्राइसिंग आने वाला है, और कुछ भी मेंशन नहीं किया इन्होंने। जिस इतना मेंशन किया कि इनको अपने चाइनीज सप्लायर से पता चला है कि एप्पल iPhone SE 3 जो है उसको ड्रॉप करेगा अप्रैल के अंदर। बट एनीवेज ये कंप्लीटली इम्पॉसिबल भी नहीं है। क्यों कंप्लीटली इम्पॉसिबल नहीं है? क्योंकि जॉन प्रॉसर जो कि काफ़ी रेपुटेबल लीकर है, अभी जॉन प्रॉसर को तो आप लोग जानते ही होंगे, हमारे जॉन भैया जो हमारे 2020 के कंटेंट के मेन सोर्स थे, 2020 का हमारा जो चैनल डिपेंडेंट था लीक्स के ऊपर, वो जॉन प्रॉसर के लीक्स के ऊपर डिपेंडेंट था। तो उनके हिसाब से 2020 के अंदर एप्पल ने जो iPhone SE 2 लॉन्च किया था उसके साथ साथ ही एप्पल एक बड़ी साइज़ का भी iPhone SE Plus लॉन्च करने वाला था, लेकिन सप्लाई चेन्स के इश्यूज के वजह से एप्पल जो है वो एक ही iPhone SE लॉन्च कर पाया, दो iPhone SE लॉन्च नहीं कर पाया। तो शायद ऐसा हो सकता है कि एप्पल ने जो 2020 के अंदर SE Plus का जो प्लान किया था वही सेम आईफोन 8 वाला जो डिज़ाइन है, आईफोन 8 प्लस वाला जो डिज़ाइन है, एप्पल उसको छाप के iPhone SE 2021 का नाम दे सकता है। तो ये कंप्लीटली इम्पॉसिबल भी नहीं है। लेकिन फिर अगर ऐसा होता है कि एप्पल जो है वो 8 प्लस का डिज़ाइन जो है उसको सीधा छाप दे, iPhone SE 3 उसको नाम दे दे, अप्रैल 2021 के अंदर रिलीज़ कर दे, तो जितनी भी पुरानी लीक्स जो हम लोग के पास निकल के आई थी लास्ट वीक वो सारी इनवैलिड हो जाएगी। कौन सी वाली लीक्स की बात कर रहा हूँ मैं?
तो हम लोग के पास लास्ट वीक जो है वो काफ़ी सारे नए लीक्स एंड रूमर्स निकल के आए थे iPhone SE 3 के ऊपर कि iPhone SE 3 जो एप्पल लॉन्च करने वाला है वो एक फुल स्क्रीन डिज़ाइन के साथ लॉन्च करने वाला है। जिस तरह का हम लोग को डिज़ाइन आईफोन टेन आर में देखने मिलता है, जिस तरह का हम लोग को डिज़ाइन आईफोन 11 के अंदर देखने मिलता है, iPhone 12 के अंदर देखने मिलता है। iPhone 12 का बॉक्सी डिज़ाइन तो नहीं, राउंड एजिस वाला डिज़ाइन, मतलब in short full screen design की जो लीक्स थी वो शायद इनवैलिड हो सकती है। फिर हम लोग को लीक निकल के आई थी कि पावर बटन में हम लोग को टच आईडी देखने मिल सकता है, तो वो सारे लीक्स इनवैलिड हो सकती है। क्यों इनवैलिड हो सकती है उसका आपको रीजन बताता हूँ। बेसिकली अगर एप्पल जो आईफोन 8 प्लस का डिज़ाइन छाप देता है SE 3 के ऊपर और उसके ऊपर प्राइस पॉइंट लगा देता है forty two thousand rupees, forty two thousand rupees वही सेम प्राइस पॉइंट जो कि हम लोग को iPhone SE 2 का देखने मिला था, तो वो फिर भी सही लगता है। लेकिन अगर आईफोन टेन आर की डिज़ाइन हम लोग को iPhone SE 3 के अंदर देखने मिलती है 42,000 के प्राइस पॉइंट के ऊपर, तो आईफोन टेन आर जो है उसको कौन खरीदेगा, क्योंकि आईफोन टेन आर का भी जो एमआरपी है वो है 47,000 रुपीज़। तो काफ़ी एक कॉम्प्लिकेटेड सा सिचुएशन हो जाएगा अगर टेन आर की डिज़ाइन में हम लोग को आईफोन का थर्ड जनरेशन देखने मिलता है 42,000 के प्राइस पॉइंट के ऊपर। तो इन शॉर्ट कंक्लूजन ये है, समरी ये है कि अगर iPhone SE 3 या तो iPhone SE Plus जो है वो अप्रैल के आसपास लॉन्च होता है तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपको आईफोन 8 प्लस के डिज़ाइन के अंदर ही देखने मिले। फिर भी हम लोग देखते हैं एप्पल जो है वो अप्रैल के अंदर हम लोग को क्या सरप्राइज देता है। आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको क्या लगता है कि iPhone SE 3 क्या अप्रैल के आसपास हम लोग को देखने मिल सकता है इस साल, या तो हम लोग को देखने नहीं मिल सकता, और अगर देखने मिल सकता है तो किस टाइप के डिज़ाइन के अंदर हम लोग को देखने मिल सकता है। क्या हम लोग को आईफोन 8 प्लस के डिज़ाइन के अंदर देखने मिलेगा या तो हम लोग को आईफोन टेन आर के डिज़ाइन के अंदर देखने मिलेगा, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो ये था गाइस आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। अगर आप लोग चैनल पे नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करना और जो बेल वाला आइकन है उसको प्रेस कर देना नोटिफिकेशंस के लिए। Thank you.